नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, question answers की इस सीरीज में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम लोग मुहिम चला रहे हैं जिसमें संपूर्ण भारतवर्ष से आए हुए सवालों के जवाब दे रहे हैं। दोस्तों, लाखों की संख्या में लोग ऐसे हैं जो लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए उनके मन का प्रश्न केवल उनके पास रह जाता है। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आप सेल्फी मोड पर रिकॉर्ड करके या कमेंट बॉक्स में लिखकर भी हमसे पूछ सकते हैं। आपके सवाल का जवाब हम अगली वीडियो में जरूर शामिल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर्स की इस सीरीज को। और यदि आपने पिछली सीरीज नहीं देखी तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, उन सीरीज को जरूर देखें, क्योंकि बहुत सारे आपके सवालों के जवाब उसमें छुपे हुए हैं। तो लेते हैं आज का पहला प्रश्न, और यह प्रश्न हमें भेजा है मनोज जी ने।
डॉक्टर माहेश्वरी जी नमस्कार, मैं एविएशन सेक्टर से हूँ और हमारा एक फ़्लाइट क्लब से टाई अप है जो कि कैलिफोर्निया यूएसए में है। मेरा आपसे प्रश्न है कि हम इस aviation industry को इंडिया में कैसे फैला सकते हैं? क्या हमें Franchisee मोड पे जाना चाहिए या कोई अदर सॉल्यूशन इसका है जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें और ज़्यादा से ज़्यादा aviation industry को फैला सकें इंडिया में? बिकॉज़ इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 36 एयर फ्लाइट सेंटर हैं जो कि पायलट ट्रेनिंग देते हैं एंड जो कि सिर्फ थर्टीन हंड्रेड पायलट प्रोड्यूस कर सकते हैं इन अ ईयर। सो हम इस इंडस्ट्री को कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे इसको इंडिया में कर सकते हैं, आप बताएं प्लीज़।
मनोज जी, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जैसे जैसे कंट्री का डेवलपमेंट होता है वहां पर लग्जरी चीज़ों की डिमांड तेज़ी से बढ़ती जाती है। और आपने देखा होगा पूरे विश्व में बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पर लोगों के पास पर्सनल जेट हैं, पर्सनल हेलीकॉप्टर हैं, पर्सनल प्लेन हैं, और वहां पर बहुत ज़्यादा डिमांड है कॉमर्शियल पायलट्स की। तो जो स्टूडेंट्स कॉमर्शियल पायलट का कोर्स करना चाहते हैं उनके साथ आप टाई अप कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले ज़रूरी है कि आपको ये पता होना चाहिए कि सेगमेंट की स्टार्टिंग कैसे की जाए। अगर आप इस aviation industry को इंडिया में शुरू करना चाहते हैं तो आप उस फ्लाइंग क्लब के साथ एक मास्टर Franchisee एग्रीमेंट कीजिए, ताकि पूरे इंडिया में कहीं भी अगर आपका Franchisee सेटअप जहां से स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं उसका एक्सक्लूसिव टाइप आपके पास हो। तो मनोज जी, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले उस फ्लाइंग क्लब के साथ आप इंडिया का एक्सक्लूसिव मास्टर Franchisee एग्रीमेंट करें, और मास्टर Franchisee एग्रीमेंट करने के बाद आप Franchisee मॉड्यूल को पूरे इंडिया में डेवलप करें। आप पूरे इंडिया की अलग-अलग सिटीज़ में Franchisee इंस्टीट्यूट स्टार्ट करें, वहाँ स्टूडेंट्स के इंटरव्यू लें, उनका एडमिशन लें, और उस aviation industry के साथ मिलकर, उस फ्लाइंग क्लब के साथ मिलकर उनकी ट्रेनिंग कराएं और 100% जॉब असिस्टेंट की गारंटी के साथ आप अपने बिजनेस को ग्लोबल लेके जाएं। क्योंकि इंडिया में आज बहुत कम ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं या ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस तरह के कोर्सेज कराती हैं। आपने देखा आहा एक इंस्टीट्यूट है जहां पर एयर होस्टेस को कोर्स कराया जाता है और टाई अप करने के बाद उनको फ्लाइट्स में जॉब मिलती है। ठीक इस तरह से जब आप कॉमर्शियल पायलट उस फ्लाइंग क्लब के माध्यम से जनरेट करेंगे, उसके बाद वो लाइसेंस लेंगे और लाइसेंस लेने के बाद ग्लोबली वो कहीं भी जॉब कर सकते हैं, जिससे एक बहुत बड़ा नया सेक्टर भी डेवलप होगा और बहुत सारे पायलट्स इंडिया में डेवलप होंगे। तो फ्रेंड्स, अगला जो क्वेश्चन है वो गोयल गारमेंट से है और उनका सवाल है ये।
मैं Amit Maheshwari से पूछना चाहता हूँ कि हम ऑनलाइन को किस तरह से कम्पीट करें या किस तरह से उनसे हम बिज़नेस में वन टू वन होएँ।
तो गोयल जी, आपको मैं एक बात कहना चाहता हूं, आज कंपटीशन बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। बहुत सारी इंडस्ट्री जो ऑफलाइन बिजनेस कर रही थी वो ऑनलाइन में कन्वर्ट होती जा रही हैं। अब आपको वहां कंपटीशन फाइट नहीं करना है। आपको एक सफलता का सिद्धांत बताता हूं कि जरूरी नहीं कि आपको ट्रैवल करने के लिए खुद की रेल खरीदनी पड़े, सारे में ट्रैक बिछाना पड़े। आज ग्लोबल रेलवे ट्रैक बिछा हुआ है, आपको तो केवल जरूरत है उनके साथ टाई अप करने की। ठीक इसी तरह से आज ECommerce industry में फ्लिपकार्ट, अमेजोन जैसी हजारों कंपनी है जो आपके प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेचने के लिए तैयार है। तो वहां हमें कंपटीशन फाइट नहीं करना, हमें बैकएंड में ऐसा सपोर्ट तैयार करना है जहां पर अपने मटेरियल को उनके साथ टाई अप करके ऑनलाइन आसानी से बेच सकें। और आज ये सारी की सारी companies seller account free of cost या एक नॉमिनल चार्ज के साथ आपको देने के लिए तैयार हैं। ज़रूरत है तो आपको इस चीज़ को समझने की कि वो आपके कॉम्पिटिटर नहीं, वो आपके बिजनेस के कोऑपरेटर हैं। इसीलिए उनके साथ टाई अप करें, अपने प्रोडक्ट को उन साइट्स पर एज ए सेलर अपलोड करें और एक बहुत बड़ी सेल को ग्रैब करें। अगला जो क्वेश्चन है वो सरिता जी का है, जो बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट को एक्सपोर्ट करती हैं।
नमस्कार अमित जी, मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और मैंने आपकी बहुत सारी वीडियोस देखी हैं। देखी तो मैंने और भी लोगों की वीडियोस है, बट जैसे और वीडियोस में मोटिवेट करने के लिए स्पीच देते हैं, लेकिन आपकी जब मैं वीडियो देखती हूँ तो मुझे अपने बिजनेस को कैसे आगे बढ़ाना है, कैसे अपने बिजनेस के लिए बायर्स आगे और करने हैं, तो सर उसकी मुझे नॉलेज आपकी वीडियो देखने से मिलती है। और सर मैं आपको बताना चाहती हूँ अपने बारे में, मेरा हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस है जिसमें बहुत सारे हमारे प्रोडक्ट हैं जो इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट होते हैं, ठीक है सर। लेकिन अभी मेरा फिलहाल एक क्वेश्चन है कि मुझे इसे इंटरनेशनल मार्केट में अपने और भी बायर्स बढ़ाने तो वो मैं कैसे कर सकती हूँ और कैसे अपने प्रोडक्ट की और सेल बढ़ा सकती हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे इस प्रोडक्ट से अट्रैक्ट हों और ज़्यादा हमारी सेल बढ़े सर। तो आप प्लीज़ इस चीज़ का मुझे आंसर दीजिएगा और मेरा यही क्वेश्चन है आज आपसे। थैंक यू सो मच. आपकी वीडियोस मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, आप ऐसी मोटिवेट करने की बहुत सारी वीडियोस बनाते रहे और मुझे ऐसी प्रोत्साहन कीजिए ताकि मैं अभी और आगे अपने बिजनेस को कर सकूँ।
तो सरिता जी, सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं और साथ ही साथ लोगों को उस वीडियो को शेयर भी करते हैं। सरिता जी, मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं कि इंटरनेशनल मार्केट में बायर ढूंढने के बहुत सारे मेथड हैं। आप फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम और गूगल का भी इस्तेमाल करके अपने बिजनेस में बहुत सारे एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं और बहुत सारे बायर्स को सर्च कर सकते हैं। साथ ही साथ आप chamber of commerce, chamber of industry, chamber of import export जैसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ टाई अप करके भी वहां का डेटा कलेक्ट कर सकते हैं और बायर्स को डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप Alibaba dot com, India Mart, Trade India, Exporters India जैसी साइट्स को भी अपने कंपनी की लिस्टिंग करा के अपने प्रोडक्ट्स को वहां अपलोड करके बहुत सारे बायर से कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ इन साइट्स पर जो कंपनी ऑलरेडी लिस्टेड है उनके डेटा को कलेक्ट करके, उनसे कॉलिंग करके, उनसे बात करके भी आप बहुत सारे बायर्स के साथ जुड़ सकते हैं। आज इंटरनेशनल ट्रेड में बायर ढूंढना कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ज़रूरत है तो केवल उन टिप्स को समझने की। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इंटरनेशनल मार्केट में बहुत सारे बायर्स को कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लेटेस्ट मेथड को समझना होगा, जिसके लिए हमने हमारे यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो दिया हुआ है, how to find out international buyer. मेरा रिक्वेस्ट है आप उस वीडियो को जरूर देखें। फ्रेंड्स, अगला जो क्वेश्चन है वो इंदौर से है और एक पर्सन हमसे ये पूछना चाह रहे हैं कि वो सोशल मीडिया के माध्यम से अपना बिजनेस कैसे बढ़ा सकते हैं।
मैं ये जानना चाहता था कि जब मैं कोई बिज़नेस करना चाहता हूँ तो सोशल मीडिया मेरे बिज़नेस को किस तरह प्रमोट कर सकता है और मेरे बिज़नेस में कहाँ वो बहुत सपोर्ट कर सकता है मुझे, ये बताइएगा।
तो सर मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप social media, internet marketing, digital marketing, SEO, SMO के माध्यम से अपना बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप सोशल मीडिया से संबंधित कोई कोर्स करें या ऐसी टीम हायर करें जिन्होंने कहीं ना कहीं किसी इंस्टीट्यूट से सोशल मीडिया, इंटरनेट मार्केटिंग या digital marketing का कोर्स किया हो। वहां पर आपके प्रोडक्ट, आपकी सर्विसेज, उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया पर शेयर करें और लोगों तक वो इंफॉर्मेशन पहुंचाएं। फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम और साथ ही साथ गूगल बिजनेस का अकाउंट जरूर ओपन करें। यूट्यूब भी एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहां अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस तरह से इसको बढ़ाना चाहते हैं, और यदि मेरे को पता होता कि आपका बिजनेस क्या है तो मैं और ज़्यादा बेहतर टूल आपको बता पाता। तो बाकी सभी व्यूअर्स से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि जब भी आप अपना प्रश्न भेजें वहां पर अपने बिजनेस की एक्सप्लेनेशन जरूर दें और साथ ही साथ प्रश्न को एक्सप्लेन करें कि आप क्या पूछना चाहते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो विनय जी का है, जो एक बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी चलाते हैं।
अमित जी नमस्कार, मैं फॉर्मेक्स बैटरी मैन्युफैक्चरर हूँ सर। मुझे आपसे एक क्वेश्चन करना था। एक्चुअली मैं दो तीन लोगों से क्वेश्चन सर कर चुका हूँ अभी तक, लेकिन एक्यूरेट मेरे को सर आंसर किसी से भी सेटिस्फेक्शन नहीं हो पाया। लेकिन आपका सर जो मैं यूट्यूब में वीडियो देखता हूँ तो मेरे को ऐसा लगा कि आपसे उस क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे तरीके से मिल सकता है सर, और सेटिस्फेक्शन मैं शायद हो जाऊँ आपके आंसर से। इसलिए मैंने सोचा कि आपका ये वीडियो देखा कि सेल्फी मोड पर एक क्वेश्चन किया जाए, तो सर मैं वो क्वेश्चन आपसे करना चाह रहा हूँ। एक्चुअली सर बैटरी बिजनेस में क्या होता है, गर्मियों में तो सीज़न रहता है, हमें कोई प्रॉब्लम आती नहीं है, सीज़न ठीक रहता है सर, काम ठीक है मेरा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सर सीज़न का टाइम छः सात मंथ रहता है, बाकी चार पाँच मंथ मुझे बहुत प्रॉब्लम आती है सर। तो मैं अपना बिजनेस उन पाँच छः महीने में कैसे इंक्रीज करूं, मेरा आपसे यही क्वेश्चन है सर। तो उन पाँच छः महीने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। उन उस टाइम में तो हम ये सोचने लगते हैं सर काम चेंज किया जाए, कुछ काम को कैसे इंक्रीज किया जाए। तो प्लीज़ आप मेरे को इसका आंसर प्लीज़ दे सके तो मुझे बहुत खुशी होगी। मुझे आपसे बहुत उम्मीद है sir. Thank you sir.
Vinay ji, जो क्वेश्चन है कि मेरा बिजनेस एक seasonal business है, ये आपका अकेले का क्वेश्चन नहीं है। हमारे इंडिया में 80% से ज़्यादा लोग इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। बहुत सारे लोग एयर कंडीशन मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो एक पर्टिकुलर सीजन में चलता है। और ना केवल प्रोडक्ट्स में, सर्विसेज में भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। जैसे कुछ लोग कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाते हैं तो एग्जामिनेशन के टाइम पर नंबर ऑफ एडमिशंस ज़्यादा होते हैं और बहुत सारा समय ऐसा होता है, मतलब 2 से 3 महीने का समय ऐसा होता है जब उनके पास एडमिशंस नहीं होते। कुछ प्रोडक्ट सर्दियों के लिए होते हैं, कुछ प्रोडक्ट्स गर्मियों के लिए होते हैं, कुछ प्रोडक्ट्स जनवरी फरवरी मार्च के लिए होते हैं, कुछ अप्रैल मई जून के लिए होते हैं, कुछ अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त के लिए होते हैं, कुछ प्रोडक्ट दिसंबर जनवरी के लिए होते हैं। तो ऐसा बहुत सारी इंडस्ट्रीज में होता है। मैं आपको बताता हूं ऐसे यूनिक फार्मूलाज जिससे आप अपनी इंडस्ट्री में बहुत तरक्की कर सकते हैं। ऑन ऑन एवरेज एक बैटरी मैन्युफैक्चरर बैटरी की वारंटी एंड गारंटी देता है और सामान्यतः गारंटी और वारंटी एक साल की होती है। मतलब जिस दिन वो पर्सन एक बैटरी को परचेज करता है उसके एक साल के अंदर अगर बैटरी में भी कोई फॉल्ट है तो आप उसको रिप्लेस करके देंगे। अगर आप ऑफ सीजन में बैटरी की सेल को बढ़ाना चाहते हैं तो आप एक्सटेंडेड वारंटी देंगे। फॉर एग्जाम्पल जनवरी फरवरी मार्च में आपकी बैटरी की सेल कम होती है क्योंकि ठंड होती है, तो उस समय पर आप कह सकते हैं कि 1 जनवरी से लेके 31 मार्च के बीच जितने भी लोग बैटरी परचेज करेंगे उनको एक साल नहीं, उनको डेढ़ साल की वारंटी मिलेगी। तो ऑन सीजन आपको जितनी सेल आ रही थी लगभग उतनी ही सेल आपको ऑफ सीजन में भी आना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा आप स्कीम्स एंड डिस्काउंट स्ट्रक्चर को डिजाइन कर सकते हैं। आज बहुत सारी जर्मन कंपनीज अपने प्रोडक्ट में वो जानते हैं कि कब सेल पीक पर होगी और कब सेल डिक्लाइन होने वाली है। वो इस तरह की स्कीम एंड स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं कि जहां पर उनको उस ऑफ सीजन में भी बहुत अधिक सेल मिल जाती है। इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में आपकी सेल बहुत अधिक होती है और जनवरी, फरवरी और मार्च में सेल घट जाती है। तो आपने 6 मंथ की ऐसी स्कीम निकालनी है जहां पर आपने एक फिक्स टारगेट देना है कि आपके डीलर इतना मेटल अगर हर 6 महीने तक लगातार खरीदते हैं तो आप उनको एक डिस्काउंट ऑफर करेंगे, आप उनको एक स्कीम ऑफर करेंगे, आप उनको एक ट्रिप ऑफर करेंगे। तो वो कांस्टेंट सेल आपको लगातार मिलती जाती है, जिसकी वजह से आप ऑफ सीजन में भी बहुत अधिक सेल कर पाते हैं। इसके अलावा ऑफ सीजन में सेल करने के लिए बहुत सारे बिजनेसमैन अपनी पूरी सेल को काउंट करते हैं 7 टू 8 मंथ। आपको वो 7 टू 8 मंथ की सेल को कंसीडर करना है पूरे साल की सेल में और अपने ऑपरेटिंग कॉस्ट को भी डिवाइड करना है 12 से, ना कि 7 टू 8 मंथ से। जब आप लिक्विडिटी के मैनेजमेंट को समझ जाते हैं तो आप आसानी से अपने बिजनेस को मैनेज कर पाते हैं और ऑफ सीजन में भी ऑपरेटिंग कॉस्ट और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को बेयर कर पाते हैं, क्योंकि आप एवरेज प्रॉफिट एनुअल सेल के अकॉर्डिंग निकालते हैं, ना कि ऑफ सीजन और ऑन सीजन सेल के अकॉर्डिंग। इसके अलावा सेल्स को बढ़ाने के कई सारे मेथड्स हैं और वो मेथड्स के वीडियोस हमने हमारे यूट्यूब चैनल पर दिए हुए हैं, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं और वहां क्लिक करके आप उस वीडियो से बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके मन में भी बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो आप सेल्फी मोड पर अपने क्वेश्चन को रिकॉर्ड करें और हमें भेजें। आपके द्वारा पूछे गए प्रश्न को हम अगली वीडियो में शामिल करेंगे। हर शनिवार शाम को 6 बजे हमारे साथ इस चैनल पर बने रहें, क्योंकि हम लेकर आते हैं संपूर्ण भारतवर्ष के वो प्रश्न जो आपके बिजनेस में एक बहुत बड़ी क्रांति और एक बहुत बड़ी सफलता ला सकते हैं। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
अब आप भी अपनी ज्वेलरीज की वैरायटीज को माई आभूषण ऐप पे डाल सकते हो और सीधा ग्राहकों से जुड़ सकते हो। अभी डाउनलोड करें ऐप माई आभूषण।